हेलो दोस्तों, आप में से दोस्तों बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि सर किस कंपनी का इन्वर्टर बेस्ट है और किस कंपनी का इन्वर्टर हमें लेना चाहिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि कौन सी कंपनी का इन्वर्टर आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो दोस्तों आज चारों कंपनियों को हम डिस्कस करेंगे जो कि मेनली इन्वर्टर बेचती है मार्केट में। अगर हम बात करें यूटीएल तो यूटीएल के सारे के सारे इन्वर्टर जो फूजीयामा कंपनी है वो बनाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम ई प्रो की बात करें तो ये खुद मैन्युफैक्चर करती है। इसके अलावा आशा पावर की बात करें तो दोस्तों आशा पावर भी खुद अपने सारे के सारे इन्वर्टर मैन्युफैक्चर करती है। अगर दोस्तों इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे अदर कंपनीज़ की बात करें हम, जैसे Smarten की बात करें तो दोस्तों Smarten के इन्वर्टर भी काफ़ी ज़्यादा बिकते हैं। तो इन चारों कंपनियों की हम बात करने वाले हैं UTL, Ashapower, Smarten और Eapro, क्योंकि अभी प्रेजेंट टाइम में इन चारों कंपनियों के इन्वर्टर मार्केट में सबसे ज़्यादा बिक रहे हैं। और दोस्तों एक एक कंपनी पे आऊँगा और कोई भी कंपनी वाला यदि मेरे इस वीडियो को देख रहा है तो जो भी आपके कंपनी के सीईओ है उन तक ये मैसेज ज़रूर से ज़रूर पहुंचना चाहिए। सभी कंपनियों की एक एक करके बात करूंगा, फाइनली मैं बताऊंगा कि कौन सी कंपनी का इन्वर्टर आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो सबसे पहले आशा पावर की बात कर लेते हैं। दोस्तों आशा पावर इन्वर्टर, जो आशा पावर कंपनी है इसके इन्वर्टर काफ़ी अच्छे आते हैं और साथ ही मैं ये भी लोगों को बताता हूँ कि इसमें कॉपर की वाइंडिंग यूज़ करते हैं, साथ में सीआरजीओ की कोर यूज़ करते हैं, जिसके कारण इस इन्वर्टर में लॉसेज काफ़ी कम हो जाते हैं। अब दोस्तों प्राइस भी काफ़ी इनका हाईफाई रहता है और ये एक ऐसी कंपनी है जो कि मार्केटिंग में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करती है। यूट्यूब पे आपको बहुत ही मुश्किल से वीडियो मिलेंगे। और दोस्तों ये साउथ में ज़्यादातर ये कंपनी चलती है, तो अगर यहाँ पे भी अगर जो राजस्थान है, यूपी, बिहार, इनमें भी काफ़ी लोग इनके इन्वर्टर ख़रीदते हैं। तो दोस्तों कई लोगों को सर्विस में दिक्कत आई। यदि आशा पावर का कोई भी सेलर, डीलर या फिर जो सीईओ है उस तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचना चाहिए, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि उनको दिक्कत आ रही है, जो आशा पावर कंपनी है उसकी जो सर्विस सेंटर है वो जो कस्टमर केयर है वो लोगों को बोल रहे हैं कि आप इन्वर्टर को लेकर साउथ में आ जाइए, चेन्नई आ जाइए। तो दोस्तों चेन्नई कोई भी लेके नहीं जाएगा राजस्थान से इन्वर्टर को, क्योंकि कितना सारा तो किराया लग जाएगा कि इन्वर्टर के लिए, वहाँ कौन जाएगा। और दोस्तों कंपनी को अपनी सर्विस सुधारनी चाहिए। अगर आप कहीं पे भी इन्वर्टर बेच रहे हो तो डेफिनेटली इन्वर्टर तभी बेचना चाहिए कंपनी को जब वो वहाँ पे सर्विस दे सके। अब बहुत सारे डीलरों ने दिलाई भी, ऐसा नहीं है कि कुछ लोगों को सर्विस दिलाई भी है, यहाँ पे भी अवेलेबल कराई है, जयपुर, यूपी, सॉरी राजस्थान, जयपुर और भी राजस्थान, यूपी, बिहार, इनमें भी अवेलेबल कराई है कुछ डीलर ने। पर दोस्तों आशा पावर को मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप इन्वर्टर बेच रहे हो इधर राजस्थान, यूपी, बिहार, तो वहाँ पे भी आप अपने डीलर के द्वारा सुविधा जो भी सर्विस वो अवेलेबल कराइए, क्योंकि कंपनी की रेपुटेशन का सवाल रहता है। इससे दोस्तों काफ़ी मेरे को भी अच्छा नहीं लगता अगर कोई कमेंट करता है किसी कस्टमर के साथ बुरा होता है, उसको सर्विस नहीं मिल पाती है।
अब सेकंड कंपनी पे आ जाते हैं ई ए प्रो पे। तो दोस्तों ई ए प्रो के कस्टमर भी काफ़ी कमेंट करते हैं कि इस कंपनी का इन्वर्टर कोई भी मत खरीदना, क्योंकि दोस्तों लोगों का कहना है कि ये कंपनी सर्विस नहीं दे पा रही है। तो अगर ई ए प्रो वाला भी कोई भी अगर इस वीडियो को देख रहा है तो डेफिनेटली आपको आपकी सर्विस पे ध्यान देना चाहिए। जो भी आपके डीलर हैं उनको बाध्य करना चाहिए कि जो भी कस्टमर है उनको सर्विस दे, क्योंकि ई ए प्रो लार्ज, बहुत ही लार्ज स्केल पे इन्वर्टर मैन्युफैक्चर करती है। अदर कंपनीज है इंडिया में, बहुत सारी कंपनी है जिनको इन्वर्टर भी सप्लाई करती है। तो काफ़ी इन लोगों के पास जो ई ए प्रो वाले हैं इनके पास काफ़ी क्षमता है इन्वर्टर बनाने की, टेक्नोलॉजी सब कुछ है। बस एक सर्विस के खातिर ही आप, आपकी कंपनी की बदनामी हो रही है, तो उस पर ध्यान दीजिए आप, क्योंकि आप बाकी कंपनियों को इन्वर्टर भी सप्लाई कर रहे हो, वो कंपनी सर्विस दे रही है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम Utl की बात करें तो Utl में भी बहुत सारे कस्टमर को ये दिक्कत आ रही है कि जैसे ही हमारा इन्वर्टर ख़राब होता है, हमने कॉल किया कस्टमर केयर को, तो कस्टमर केयर जो कोई पुराना इन्वर्टर होता है उसके पार्ट्स हमारे इन्वर्टर में लगा जाता है, तो वो भी काम नहीं कर रहा। दोस्तों Utl वालों को भी ध्यान देना चाहिए कि अगर कोई भी कस्टमर अगर आपसे इन्वर्टर ख़रीद रहा है तो उसमें आप बेसिक अगर दो साल तक तो मिनिमम नए पार्ट ही इन्वर्टर में लगाइए, कोई भी यूज़ पार्ट का यूज़ मत कीजिए। और जो भी कस्टमर है उनको भी ये इंश्योर कर लेना चाहिए कि जो भी कंपनी की टर्म्स एंड कंडीशन है उनको आप ध्यान से पढ़ें। इसके बाद दोस्तों Smarten की अगर हम बात करें तो Smarten का दोस्तों अभी कोई केस नहीं आया है मेरे सामने अभी तक, बट Smarten की भी सर्विस मेरे हिसाब से आ, सभी जगह तो अवेलेबल नहीं होगी, इसलिए कंपनी को भी ध्यान देना चाहिए कि जहां भी उनकी सर्विस अवेलेबल है वहीं अपने इन्वर्टर बेचे, क्योंकि कंपनी की रेपुटेशन का सवाल है। तो सभी कंपनियों को अपनी सर्विस पर ध्यान देना चाहिए। ये बहुत ही बड़ा मुद्दा बन रखा है। अब जैसे बहुत सारी कंपनीज है जो तो ना तो खुद इन्वर्टर बनाती है ना ही मैन्युफैक्चर करती है, केवल कंपनियों से रीब्रांडिंग करवाती है और उनको बेचती है। तो उनका दायित्व है कि कम से कम वो सर्विस तो दे। मैं नाम तो नहीं लूँगा, आप खुद समझ चुके होंगे, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना ऐसी कंपनियों का नाम। अब जो लास्ट में हमारे दिमाग में उठता है कि सर कौन सी कंपनी का इन्वर्टर हमें लेना चाहिए। देखिए दोस्तों बिल्कुल क्लियरली बोल रहा हूँ मैं, केवल दो शब्दों में बोलूँगा जो आपको क्लियर हो जाएगा। जो कंपनी आपके एरिया में सर्विस दे सके या जिस कंपनी के आपके एरिया में काफ़ी अच्छी सर्विस हो, उसी कंपनी का इन्वर्टर आपको लेना चाहिए, चाहे ई ए प्रो हो, चाहे Smarten हो, चाहे यहाँ पे अगर हम बात करें Utl हो, चाहे आशा पावर हो, चाहे लुमिनस हो। जो कंपनी आपके एरिया में अच्छे से सर्विस दे पाए उसी कंपनी का आपको इन्वर्टर लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों दो साल तो कम से कम हमारा इन्वर्टर चलना ही चाहिए। अगर उसमें भी किसी को दिक्कत आती है तो दोस्तों ये बहुत ही गलत चीज़ है, कंपनियों को ध्यान।